कुछ दिन पहले कमेंट्स पढ़ रहा था वहाँ पर किसी ने मुझसे पूचा था सर मेरी एज 30 साल से 35 साल के बीच में अगर हो तो मुझे क्या smaller mid cap में invest करना चाहिए तो जबाब है आपको smaller mid cap में invest नहीं करना चाहिए आपको कम से कम mid cap में अपना 30% capital तो ज़रूर रखना चाहिए ताकि market में जब तेजी आए और जब bull run start हो तो उस bull run में आपका portfolio smaller mid cap की वज़े से थोड़ा सा balance रहे और safety से आप पैसा बना सको लेकिन अगर आपकी age जो है 45 है 40 है तो फिर आपको small cap तो बिलकुन हाथ नहीं लगाना चाहिए according to my knowledge आप अपने fancy advisors एक बात भी कर लेना लेकिन अगर आपकी age ज्यादा है तो smaller mid cap ना लेने का reason ये होता है कि आपके पास market में जब किसी वज़े से किसी temporary region की वज़े से कोई crash आया कोई गिरावट आई तो आपके portfolio को recover करने के लिए प्रयाप्त वक्त नहीं होता है क्योंकि अगर आपकी age 40-45 साल है तो आप 5-7 साल से ज़्यादा invest नहीं करेंगे आगे क्योंकि lifetime investment नहीं किया जाता है तो इसलिए बोला जाता है जिसकी age कम हो उसको अगर SIP शुरू करनी है तो smaller mid cap से उसमें अपना asset allocation बढ़ा सकता है लेकिन जिसकी age ज्यादा है उसको थोड़ा सा large cap उसको थोड़ा सा balance fund जैसे investment की तरफ जाना चाहिए safety भी उतनी ज़रूरी है जितना investment में थोड़ा risk लेना ज़रूरी है और mutual fund थोड़ा सा अच्छे से plan करके किया जाए तो long term में बढ़िया return दे सकता है चाहिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक चैनल को subscribe और bell icon दबा लिजे like कर दीजे thank you